हेलो बच्चो स्वागत है आप लोग का मेरे यूटूब चैनल विद्य अकेडमी में आज हम सिक्षा निदे साले की वॉक्षीट नंबर 80 को हल करेंगे ये वॉक्षीट क्लास 6-8 के बच्चों के लिए है कॉमन वॉक्षीट है आप लोगों की ठीक है यहाँ पर क्या करेंगे आप लोग अपना नेम लिख देंगे और यहाँ पर अपने क्लास टीचर का नेम और सेक्षन डेट देख लीजे 6-10-2020 की यह आप लोगों की वॉक्षीट है तो चलिए फिर हम स्टार्ट करते हैं इस वॉक्षीट को करना क्या लिखा हुआ इस वॉक्षीट में सबसे पहले क्या है आपको दिख रहा है यहाँ पर प्रदूशन प्रदूशन से क्या समझ में आ रहा हुआ इसे कौन सी कॉपी में करना है साइन्स की वॉक्षीट की कॉपी में इसे आप करोगे तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं पढ़ना प्रियावरण में हानी कारक पद्दार्थ का मिल जाना जो हमारा यह इन्वार्मेंट है इसमें जब क्या मिल जाते हैं हानी कारक पद्दार्थ मिल जाते हैं तो यही क्या कहलाता है प्रदूशन कहलाता है यह भूमी जल तथा वायू को गंदा करता है और उन्हें उपयोग के लिए असुरक्षित या अनुप्योग बनाता है यह क्या करता है हमारी भूमी जो है हमारा जो जल है हमारे जो इंबार्मेंट में हवा है उसे क्या कर देता है गंदा करता है और उन्हें उप्योग के लिए असुरक्षित या अनुप्योग बनाता है हम उन्हें उप्योग जो करते हैं तो क्या होता है वो हमारे लिए असुरक्षित होता है और हमारे लिए फाइदे मन नहीं होता है तो वो हमारे उप्योग करने के लिए क्या कर देता है उन चीजों को असुरक्षित और अनुपित बनाता है प्रदूशन हमारे श्वस्त और प्रयावरण पर बुरा परभाव डालता है क्या करता है यह हमारे सरीर क्योंकि सरीर हम कुछ हवा हमारे अंदर जा रही है न मिट्टी में मिट्टी ना जुगाए जाता है तो यह सारी चीजे क्या है हमारे सरीर को भी क्या करती है नुकसान पहुचाती है और हमारे प्रयावरण को भी नुकसान पहु कौन कर रहे हैं हमी लोग कर रहे हैं मानों ही कर रहे हैं ठीक है उधारन के लिए वाहनों और कारखानों से निकलने वाले धुए के कारण वायू परदूशन होता है कैसे होता है वायू परदूशन वाहनों से होता है जो वाहनों से धुए निकलता है कारखानों से जो धुए निकलता है उससे क्या होता है वायू परदूशन होता है मुख्य परकार के परदूशन कौन से होते हैं चलिए देख लेते हैं कौन से होते हैं वायू परदूशन जल परदूशन भूमी परदूशन और धौनी परदूशन कितने परकार के होते हैं चार परकार के परदूशन ह होते हैं ठीक है ये तो समझी गए होगे वायो क्या होता है प्रदूशन कैसे होता है इंवार्मेंट में जब धुमा घाडियों के वह नों के दुएं फैक्ट्रियों के थूंए अलग अलग चीज़ों के Marty वंग तो हमारा क्या हो प्रदूशन के उत्तर दीजे कुछ चित्र दिये गए हैं आपको चित्र देखके समझ में ही आ रहा होगा कि ये कौन से प्रदूशन हैं जो चार प्रकार के प्रदूशन बताए गए हैं उनहीं में से ये चारो हैं पहला आपको दिख रहा है ये धूमा उतता हुआ न तो क्या प्रदूशन है वायू प्रदूशन हैं दिख रहे हैं पहले में मैं पहले तो यह ना इत्वत निकलते के उएं वह वे शकylite तो दूसरा कान बंद किया हुआ है गार ट्रेन जा रही है ट्रेन की अवासिस ने क्या बंद कर लिया कान बंद कर लिया तो दूसरा क्या हो गया धुनी प्रदूशन तीसरा क्या हो गया फैक्ट्रियों का घंदा पानी कहां आ रहा है नदियों में आ रहा है तो यह हमारा कौन कोशन को देखते हैं अपने परिवार के सदस्यों के साथ दिल्ली में वायू परदूशन के कारणू पर चर्चा करें और इसे कम करने के कुछ तरीके खोजें जो हमारे दिल्ली में परदूशन होता है नौवंबर के महीने में बहुत ज्यादा जो देख लो अब आने वाला ही लाश्ट येर आपको याद होगा तो आपकी स्कूल की चुट्टियां भी हुई थी किस वज़े से परदूशन की वज़े से परदूशन हुआ क्यों था जब पंजाब और हर्याना में पुवाल जलाय जा रहे थे जो पुवाल इस समय कटते हैं जो अनाज लगा होता है उस सी के बारे में कुछ लाइने लिखनी हैं अपने घर में अपने बढ़ों से पूछी और लाइने लिख है त्थी के मैने लिखा रहे दिख की राजधानी दिल्ली में उड़ने वाले धूल के कड़ होते हैं लेसे बैट्रोल सेentesसे चलने वाले जुवाहन है कारखानों से निकलने वाला जो धुआ है तथा पंजाब और हर्याना में किसानों द्वारा पराली जलाने के कारण होने वाला प्रदूशन हमारे लिए क्या होता है बहुत जादा नुकसान दायक होता है यदि आप अपने बड़ों से घर में पूछोगे तो वो भी यही बता किस तरीके से प्रदूशन होता है और यह हमारे लिए क्या होता है नुकसान दायक हमारे स्वस्त के लिए क्या होता है हानिकारक होता है अब इसके कम करने के क्या उपाय हो सकते हैं क्या करोगे आप गाडियों का कम से कम इस्तमाल करोगे मालों आपको थोड़ी दूर पे जा लेकिन बहनानों का प्रियोक करना आप क्या कर सकते हैंच से कम कूर। इसलिए पूड़े को भाहर न फेके प्लास्तिक्स जो पोल्तिन होती है उनका ना करें ठैलेका जो जूट के बने उनका आप इस्तमाल कर सकती ओप कार खानों से निकलने वाले द्वे को नीयंच Indraja निकल रहे हैं उन्हें सरकार से पहले आदेस लेना चाहिए तरीके सेरीके से सरकार को भी स्वर्डर लेना च Mother जहीए जाया से जादा पील किया करेंगे आप जयादा लगाए liksom जो भूमिए आपका प्रदूशन भोबी बचता है और हमारे इंवार्मेंटबी क्या रहेगा स्वक्षिय रहेगा ठीक है तो कुछ लिए सब्सक्राइब करें और हाँ मैरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना शाय कैसी गुट बाई